रामेश्वर याने की राम के ईश्वर ये श्री राम जी के ईश्वर याने की शिव जी का एक बहुत ही प्रसिद मंदर है जो की तमिलनाडो में स्थित है ये बारा जोते लिंगों में से एक है और चार दाम में से एक दाम भी है Hi everyone, welcome to Cook, Eat, Wonder कैसे हो आप सब लोग, बैहुं संधिया और मैं आज आपको लेकर आई हूँ रामेश्वरम आज की वीडियो में मैं आपके साथ रामेश्वरम विजिट करने के लिए आपको जिस भी डिटेल की ज़रुद पड़ेगी सारी डिटेल शेयर करूंगी साथ ही साथ हम मंदर विजिट करेंगे और भी कई जगे विजिट करेंगे So let's get started रामेश्वरम अगर आप बाइफ लाइट विजिट करना चाहते हो तो नियरेस्ट एरपोर्ट रहेगा मदुरे इंटरनाशनल एरपोर्ट वहाँ से रामेश्वरम का डिस्टन्स रहेगा 180 किलोमेटर अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो नियरेस्ट रेलवे सेशन रहेगा मंदपम रेलवे सेशन जो 18 किलोमेटर के डिस्टन्स पर है आप अपने रामेश्वरम ट्रिप में सबसे पहली चीज़ जो देखेंगे वो है ये पंबन ब्रिज ये बहुत ही इंपॉर्टन ब्रिज है जो connect करती है पंबन आइलेंड जो की है रामेश्वरम आईलेंड को मेन आईलेंड के साथ ये railway bridge बनी थी 1914 में और इस bridge के वज़े से train आराम से रामेश्रम तक पहुंच पाती थी लेकिन अब ये bridge functional नहीं है because of corrosion and other issues ये unfit हो चुकी है और इसी वज़े से अभी यहाँ पर एक नई bridge बन रही है आप देख सकते हो इस वीडियो में और ये bridge जब ready हो जाएगी तो फिर से train आराम से रामेश्रम तक पहुंच पाएगी लेकिन as of now आपको train से आना है तो मंडपम रिल्वे सेशन में उतर कर फिर बाई रोड आनी पड़ेगी और ये जो road bridge आप देख रहे हो ये 1988 में बनी थी 1914 में बनी हुई ये पंबन bridge इंडिया की सबसे पहली sea bridge है और सबसे लंबी bridge भी थी 2010 तक और 2010 में बैंडरा वरली ceiling बन गई थी तो ये longest नहीं रही ये इंडिया की सबसे पहली sea bridge होने के बावजूद भी एक masterpiece थी because इस bridge के बीच में एक ship के लिए opening बनाए गई थी जैसे कोई ship आती थी तो bridge को open किया जाता था engineering masterpiece थी ये bridge और अभी जो नया bridge बन रहा है इसमें भी आप देख सकते है same चीज फॉलो हो रही है इसमें भी एक center में opening बनाए जा रही है ship के लिए तो जब भी आप रामेश्वरम आए इस पुराने bridge और नए bridge को देखना मत भूलेगा रामेश्वरम में second place जो आपको विजट करनी चाहिए वो है अगनी तीर्थ रामेश्वरम के रामनाता स्वामी temple विजट करने से पहले जो भी बक्त है वो कुंड में सनान करते हैं तो आप किसी भी तरीकी का पूजा यहां पर इस अगनी तीर्थ में करवाना चाहते हो तो आप यहां पर करवा सकते हो तीर्थ कुंडों में सनान करना compulsory बिल्कुल भी नहीं है तो अगर आप करना चाते हो कुंड में सनान तो सबसे पहले अगनी तीर्थ में आकर यहाँ पर सनान करिएगा और उसके बाद यहाँ से 170 मीटर के रास्ते पर ही मंदिर है तो उसके बाद बाकी बाइस कुंड में आप सनान कर सकते हैं अगनी तीर्थ में मैंने नोटस किया कि काफी सारा वेस्ट प्रोडेक्ट और बहुत सारी कपड़े वगेरा फेके गए हैं और बिल्कुल भी पानी साफ नहीं था तो अगर आप चाहो तो पूरा सनान की बना बस अपने सर पर थोड़ा सा पानी छिड़क कर बाकी तीर्थ कुंड पर आप सनान कर सकते हैं अगनी तीर्थ में सनान करकर बाकी बाइस कुंड जो मंदर के अंदर है वहाँ पर जाने के लिए आप वॉक करके ही आराम से जा सकते हैं मंदर के अंदर जो 22 कुंड है उसकी टाइमिंग है सुबह के साड़े 5 बचे से लेकर 12 बचे और फिर दुपैर के साड़े 3 बचे से लेकर 6 बचे 22 तीर्थ कुंड में सनान करने के लिए आपको 50 रुपीज का एक टोकन लेना पड़ता है और उसके बाद आप बस तीर्थ कुंड के सामने खड़े हो जाओगे तीर्थ कुंड में लोग रहेंगे जो आपके उपर कुंड का पानी डाल देंगे और कुछ कुंड में आपको फील होगा कि पानी काफी ठंडा है और कुछ कुंड में थोड़ा सा अलगी टेंपरेचर का पानी रहेगा मतलब टेंपरेचर वेरी करा था मुझे ये फील यहाँ पर आपको locker rooms मिल जाएंगे 20 से 100 रोपे के बीच में और वहाँ पर आप अपना कपड़ा वगेरा रख सकते हो सुबह सुबह भी ये lockers available रहती है मंदिर की टाइमिंग है सुबह के साड़े 4 बजे से लेकर दोपैर के 1 बजे तक फिर दोपैर के 3 बजे से लेकर शाम के साड़े 8 बजे तक भगवान श्री राम जो विश्नु भगवान के सातवे अवतार है उन्होंने शिवजी की पूजा यहाँ पर की थी रावन का वद करने के बाद रावन क्योंकि एक ब्रामन है और ब्रामन को मारने का जो पाप है वो राम भगवान के लिए धुलना बहुत जरूरी था तो विश्नु जी के कहने पर शिवजी की पूजा उन्होंने यहीं पर की थी शिवजी की पूजा करने के लिए श्री राम भगवान ने हनुमान जी को कैलाश बेचा था वहाँ से शिवलिंग लेकर आने के लिए लेकिन वहाँ से आने में वक्त जादा लगता है तो उसी ने एक मट्टी का शिवलिंग भी यहाँ पर बना दिया था तो यहाँ पर दोनों ही शिवलिंग की पूजा होती है यहाँ पर कोई ड्रस कोड तो नहीं है तो आप साड़ी, सूट, जीन्स, पैंट, धोती सब कुछ पैन सकते हैं लूंगी अलाउड नहीं है सेलफोन और हैं ने पिने का काफी सारा ओप्शन मिल जाए काफी सारे वेजेटेरियन होटल्स है जहाँ पर आपको पूरी वड़ा सब कुछ ही मिल जाएगा चाय नास्ता जो भी करना हो आप अराम से यहाँ पर कर सकते हैं वेजेटेरियन होटल्स की यहाँ पर बिल्कुल भी कमी नहीं है अपनी गाड़ी लेकर आये थे तो हमारे लिए पार्किंग स्पेस जरूरी था तो हम जिस होटल में रुखे हैं उसके बारे में अगर आपको डीटेल्स चाहिए तो मैंने अल्री वीडियो अप्लोड कर लिया है तो आप वहां पे चेक आट कर सकते हैं मेरे चैनल में तो आप काफी अच्छा होटल है तो आप वहां पर भी रुख सकते हैं यहां पर आपको शेल से बने हुए काफी सारी चीज़े दिखेंगे इस्पेशली मिरर्स वगिरा बहुत जादा सुन्दर दिखाई दे रहे थे तो अगर आप यह सब परश्रेस करना चाहते हो तो यहां पर आ होटल रुम में जाई रहे हैं ब्रिकफस्ट करने के लिए तो हमने बस खाली चाय पी यहां पर मंदर के पास में आपको एजली ओटो वगिरा मिल जाएगे आपको कहीं पर भी जाना हो तो बाकी प्लेसे विजट करने के आप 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 अटो भी हायर कर सकते हैं यहां से अगला प्लेस जो हमने विजट किया वो है लक्षमन अतीरतम यहाँ पर लक्षमन भगवान का मंदर है क्योंकि लक्षमन भगवान जब रामेश्वर में थे सीता मा को वापस लाने के लिए लंका से तब उन्होंने यहाँ पर ही सनान सब किया था और शिवजी की पूझा भ विजिट कर सकते हो, यहाँ पर लक्षमन भगवान के साथ साथ सीतामा और राम भगवान के भी आइडल्स है, अगला प्लेस जो आपको विजिट करना चाहिए वो है पंच मुकी हनमान मंदर, यहाँ पर हनमान जी का आइडल काफी अलग आपको दिखाए देगा, जनमें पां मंदर भी आप जरूर विजिट करिएगा, राम इश्रम में आप कहीं पर भी जाओ, आपको पार्किंग स्पेस की दिक्कत नहीं होगी, और रोड्स काफी वाइड है, तो आप अराम से अपनी गाड़ी लेकर भी यहाँ पर जा सकते हैं, यहाँ से वोकबल डिस्टेंस पर ह तो यहाँ पर भी इनफ पार्किंग स्पेस है, आप चाहो तो यहाँ पर भी गाड़ी लेकर आ सकते हैं, तो यह है राम भगवान का मंदर, जो राम तीर्तम है, तो यहाँ पर भी एक तीर्थ कुंड है, पहले हम मंदर के अंदर विजिट करेंगे, और उसके बाद तीर्थ कुंड विजिट करेंगे, यहाँ पर किसी भी मंदर के अंदर कैमरा लाओड नहीं है, तो मैं शूट नहीं कर रही हूँ, अंदर में दर्शन हमने कर लिया है, मंदर के ठीक ओपसिट में है तीर्थ कुंड, तो अभी चलिए तीर्थ कुंड के अंदर चाहते हैं, और काफी राम जी सीता मा को वापस लंका से लेकर आने खिलिए यहाँ पर रामिश्रम आये थे, तो उन्होंने काफी वक्त यहाँ पर स्पैंड किया था, और स्नान वगिरा भी यहीं पर किया था, और जब रावन का वद करकर राम बगवान लंका से वापस रामिश्रम लोटे थे, तबी भी उन्होंने यहीं पर स्नान किया था, नेक्स्ट हम लोग जा रहे हैं दनुश कोडी की तरफ, अभी यहाँ पर आपको पे करनी पड़ी कि 20 रुपीज अपनी गाड़ी के लिए as an environment fee और उसके बाद आप टूर्स दनुश कोडी जा सकते हैं और यहाँ पर आपको specially बूला जाएगा कि आपको प्लास्टिक नहीं फेकना है और वैसे भी आपको प्लास्टिक नहीं फेकना है लेकिन यहाँ यहाँ पर ज्यादा स्ट्रिक्ट है दनुश कोडी जाने वाली जो रूट है बहुत जादा सुन्दर है विकोस दोनों तरफ आपको सी दिखाए कि इनिशली लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे जादा जादा देखने लगेगा और बीच में रोड है और रोड में आप जा रहे हैं बहुत जादा खूबसूरत साइट है आपको कोडंदर रामार टेंपल का एक बोड दिखाए देगा तो वहां से आपको बस एक लेफट टॉन लेना है और बहुत ही खूबसूरत टेंपल आपको दिखाए देगा यहां पर ऑन देवी तो दनुष कोडी तो यह तेंपल भी आप बिलकुल मत मिस्करीगा बिकॉज इ यह मंदिर वही जगह है जहां पर भगवान श्री राम ने रावन का वद करने के बाद रावन की छोटे भाई जो विबीशन है उनका राजा बिशे किया था और उन्हें लंका का राजा बनाया था तो बिहाइंड इस स्टोरी यह है कि जब रावन की छोटे भाई विबीशन को पता चला कि रावन ने सीता मा का अपरन कर लिया है तो उन्होंने रावन को एडवाईस किया कि आप जाकर सीता मा को वापस राम भगवान के पास छोड़ कर आईए लेकिन इस बात से रावन न वापस लाने में राम भगवान की मदद भी की इसलिए जब राम भगवान ने रावन का वद कर दिया तो लंका का राजा विबीशन को घुशित कर दिया था यहां पर बीच सैड में शिवलिंग भी है जहां पर आप अभिशेक कर सकते हो समुद्र के पानी से और और यहां पर वो पत्थर भी आपको दिखाए देगा जो राम सेतु ब्रिज बनाने में यूज हुई है अभी हम मंदर से निखले हैं और कुछी देर में हम पांच जाएंगे दनुशकोडी बीच और दनुशकोडी एंड ओफ लैंड है और उसके आगे आपको स्री लंका ही दिखाए लेट्स गो हैड इस तरीके से हम जा रहे हैं दोनों तरफ सी है और पीच में ये छूट आसा रोड है इस तरफ देखे पुरा बीच है वह सरे बुश्य है तो थोड़ा है जाए लेकिन आगे और अच्छा भीव मिलेगा इस 1964 में आए एक बहुत ही खतरनाक साइकलोन ने दनुशकोडी विलेज को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉई कर दिया था यहाँ पर आपको बहुत सारा डिस्ट्रक्शन दिखाए देगा और इसे गोस्ट विलेज भी बोला जाते है आज शेकल बट बहुत ही सैड स्टोरी है यहां के लोगों ने अपनी जान यहां पर लूज कर ली थी यहां के लोकल्स ने हमें बताया कि दनुशकोडी इनिशली रामेश्रम से भी बहुत बड़ी जगह थी लेकिन साइकलोन के बाद अब रामेश्रम जादा बढ़ा है और दनुशकोडी कंप्लीटली डिस्ट्रॉ उघ्या कुछनी पर चुकी थी। यहां पर कुछ कुछ स्टॉल्स पी है सीफूड बड़ा दिखाई दे रहा है तो अगर आप को लोकल टेस्ट करना यहां अगर से फूर्ट अगर खातो तो यहां पर शूप कर सकता कि और सब्स्क्रावान ऑफ यहां पर बाक तो बैग तो अगर आप सीफूड के इतने सारे मैस वगेरा है तो यस बहुत मिला मुझे लग रहा है अगर आप सीफूड एंजॉय करना चाहते हो तो ये एक अच्छा प्लेस रहेगा देखे हम लोग अल्मोस्ट इंडिया के एंड में पहुंच रहे हैं इतना और कवर हो जाए मेरी राइट साइड में है इंडिया नोशन और लेफ्ट साइड में है बेओ बेंगॉल बेओ बेंगॉल वाले साइड में आप उतर कर अच्छे से नजॉय कर सकते हो बिकाज यहां ताइड जादा नहीं है और बहुत ही सेफ है आप अराम से बीच में उतर सकते हैं लेकिन जो इंडिया नोशन वाला साइड वो बहुत जादा डीप है और आप बिल्कुल भी उतरनी सकते हैं इस नौट सेफ जैसी हम लोग बेओ बेंगॉल वाले साइड में इतना जादा आप काफी अंदर तक भी उतर सकते हो चाहो तो काफी साइड लोग यहां पर स्विम्मिंग तक कर रहे हैं बिल्कुल टाइड निये तो आराम से अलमुस्ट सुमिंग पूल टाइप का ही हो गया और काफी जादा मजा रहा था है टोटली एंजॉड इंजॉड इंजॉड इ यहां पर आते हो और यह जो दनश कोड़ी है यह छे बजे के बाद एंट्री यहां पर आलाओड नहीं होती है बिकाज आप सेफटी रीजन्स यहां पर आपको फ्रेश ओरेंज एंड मॉसंबी जूस भी मिल जाएंगे तो एकदम मैनुवल तरीके से एक्स्टाइक किया जा यहां पर आपको जूस के अलावा निम्बू पानी और कट फ्रूट्स वगेरा भी मिल जाएंगे और यहां पर मैं और यहां पर मैं और इवू बैट गये हैं एक पत्थर के उपपर एंड वेटिंग फॉर आर जूस यह मौसंबी जूस बहुत जादा रिफ्रेशिंग थी इतना जादा मजा आगया मझे बिकास एक तो यहां पर ना इतनी जादा धूप थी बिकास चे बजी से पले आपको विजिट करना है तो मोस्ट पॉबली आपको अफ्टरनून टाइम पही आना पड़ जाता है और इत और मोती के बहुत सारे टाइप ऑफ जूइलरी यह साई चीजे भी यहां से पर्चेस कर सकते हो तो यह से यह भी आप चेकाओड करना यहां पे काफी सारे स्टॉल्स आपको दिख जाएंगे Bay of Bengal और Indian Ocean के बीच में यह जो दनुशकोडी में रोड बनी है यह बस 5 साल पहले बनी है उससे पहले पत्त्रों के बीच में आप आने ही पड़ती थी तो इतना easy नहीं था अब हम लोग पहुँच रहे हैं एकदम end point में दनुशकोडी के तो exactly इंडिया का last point वहां से मैं आपको view दिखाती हो भी थोड़े दिर में अभी मैं इंडिया की last point से ये वीडियो शूट कर रही हूँ और यहीं पर राम से तु ब्रिज बनवाई थी राम भगवान ने हनुमान जी की मदद से और वानर सेना की मदद से और यहां पर floating stones यूज़ हुए थे पुरे ब्रिज बनाने के लिए और ये दनुशकोडी वाल कर कर श्री लंका देख सकते हैं और और अलसो राम सेतु ब्रिज के रिमेनिंग्स भी आपको थोड़ से दिखाये देंगे लेकिन राम सेतु ब्रिज अभी completely पानी के अंदर इमर्स हो चुका है तो आपको इतना जादा अच्छे से नहीं दिखने वाला है दनुशकोडी से निकल कर हम आ गए हैं हमारे नेक्स लोकेशन पर जो है एपीजे अब्दुल कलाम जी का घर हमारे इंडिया की फॉर्मल प्रेसिज़ेंट और ग्रेट सेंटिस्ट ऑफ इंडिया अब्दुल कलाम जी का घर अभी एक म्यूजियम में बदल दिया है अंदर वीडियोग्राफ तो आप यहां पर डेफिनेटली आईएगा बहुत ही नॉमनल फी है फाइर उपीस थी एंट्री फी तो डेफिनेटली विजिट करिएगा घर का उपर का जो फ्लोर है वो एक शॉपिंग मॉल में बदल दिया है नाट इग्जाटली मॉल एक फ्लोर है जहां पे आप कुछ ना कुछ शेल्स और पर्ल्स के सामान या बाकी सारी चीज़े खरीच सकते हैं लास्ट पट नॉट दे लीस्ट यह है अबदुलकलाम जी का मेमोरियल जो एकदम हाइवे पर ही है तो यह भी आप विजट कर सकते हैं अनफॉचनेटली टाइम कंस्ट्रेंट के वज़े से हम अनदर नहीं जा पाए बट काफी सुंदर लग रहा था बाहर से ही तो आप डेफिनेटली कर आपके पास टाइम है तो डेफिनेटली विजट करिएगा यह थोड़ा ओफ टॉपिक हो सकता है लेकिन मैंने सोचा कि यह भी वीडियो में दिखा दू वैसे रामेश्रम में आपको चटपटा खाने का मन करें और कुछ मिले नहीं तो आप बेस्ट ममी में आ सकते हो और कुछ चाटवाट, बर्गर, पीजा यह सब खा सकते हो यहां से हमने एक पानी पुरी और कर लिया और एक प्लेट में आपको 10 पीसे मिल जाएंगे और काफी बड़े-बड़े प प्रोमनेंट नहीं तो मुझा लगा कि पानी पुरी तो अच्छी नहीं रागी लेकिन काफी अच्छी थी अच्छी थी अच्छी एच्छी थी तो इसी पोटेटो की स्टफिंग और काफी सारा अनियन डाला हुआ है और पानी बढ़िया खटा मिता पानी था बहुत पानी पुरी तो डेफिनिटली ट्राइ कर सकते आपको पसंद आएगा यहां से हमने एक मश्रूम 65 मंगा लिया इसके ओपर से थोड़ासा चाट मसारा डाला हुआ है काफी सार अनियन डाला हुआ है थोड़ासा निम्बू डाला हुआ है तो आप ट्राइ जरूर कर सकते हो और येस ताट सौल फुटेए गाइस आप अचका वीडियो अपलोड इंजॉय किया और इस वीडियो में मैंने काफी महनत किये तो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज में लिए छोड़ासा कॉमेंट भी छोड़के जाएए मुझे काफी अच्छा लगेगा और वीडि